जय हिंद। आज हम लोग डिस्कस करेंगे चोलामंडलम फाइनेंस लिमिटेड के ऊपर। सबसे पहले हम लोग कंपनी का बिजनेस मॉडल जानेंगे, देन उसके बाद एक स्मॉल कंपैरिजन करेंगे अदर एनबीएफसी के साथ, एंड फाइनली हम लोग डिस्कस करेंगे कंपनी का वैल्यूएशन, फेयर वैल्यू क्या होना चाहिए, F I twenty four, F I twenty five, F I twenty six में एक्सपेक्टेड Target क्या निकल के आता है, सब कुछ हम जानेंगे। यहाँ सबसे पहले हम चोलामंडलम ग्रुप की बात करते हैं। चोलामंडलम जो फाइनेंस कंपनी है वो Murugappa group की कंपनी है एंड ये जो ग्रुप है 1900 में फाउंडेड हुआ था। एंड बेसिकली ये जो ग्रुप है चेन्नई बेस्ड ग्रुप है। काफ़ी लोग इस ग्रुप के बारे में जानते ही नहीं है, जैसे लाइक रिलायंस हो गया, टाटा हो गया, इन ग्रुप्स के बारे में बच्चा बच्चा जानता है, पर Murugappa group के बारे में काफ़ी कम लोग जानते हैं। जबकि इसके काफ़ी सारे स्टॉक्स जो है स्टॉक मार्केट में लिस्टेड भी है, like Tube Investment and Coromandel, E I D Parry, Carborundum Universal, Vent India, ऐसे कई सारे स्टॉक्स लिस्टेड है जिन्होंने मल्टीपल रिटर्न बना के भी दिया है। Cholamandalam Finance लिमिटेड की हम बात करते हैं तो ये भी ऑलरेडी 200 टाइम्स रिटर्न बना के दे चुका है पिछले 20 इयर्स के अंदर। एंड यहाँ पे सबसे पहले हम कंपनी का बिजनेस मॉडल की बात करते हैं तो कंपनी एक एनबीएफसी चेन्नई बेस्ड कंपनी है, जिसमें लोन सेगमेंट की बात करते हैं तो company basically vehicle loan, home loan, LAP loan against property, ये लोन्स प्रोवाइड करती है। इसके अलावा नए बिजनेस मॉडल में कंपनी आ चुकी है लास्ट 2 ईयर से अदर्स में, जिसमें S M E loan, S M E हो गया स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस, इसके बाद हो गया C S E L consumer and small enterprises, and इसके अलावा secured business loan and personal loan. And basically जो ये अदर वाला सेगमेंट हो गया जिसमें S M E, C S E L type के जो लोन्स है, इसमें कंपनी ने क्या किया है, इसमें कई टाइप की जो फिनटेक कंपनीज है उनसे टाई अप किया है और वहां से कंपनी अच्छा खासा ग्रोथ लेके आ रही है। वो सब कुछ हम आगे डिस्कस करेंगे। जिसमें बेसिकली जो कंपनी काम करती है रूरल एरियाज में, जहां कंपनी का आप ये मान लीजिए जो भी कंपनी का रेवेन्यू है जिसमें 80% रूरल एरिया से ही जनरेट होता है। इसके बाद सेमी अर्बन 12%, अर्बन एरिया में कंपनी जो है काफ़ी कम है, जहां से कंपनी का ग्रोथ जो है 8% के आसपास से दिखाई देता है। बेसिकली जो कंपनी का बिजनेस मॉडल है आप ये समझिए, कंपनी वहां पे लोन देना चाहती है या वहां पे ब्रांचेस खोलती है जहां पे बैंक्स नहीं है, जहां पे बैंक का इन्वॉल्वमेंट काफी कम है, जिस वजह से इनको एक अच्छा खासा ग्रीन स्पेस भी मिल जाता है। जहां पे हम कंपनी का एयूएम की बात करते हैं, असेट अंडर मैनेजमेंट मार्च 23 के अंदर, यानी जो लेटेस्ट एयूएम है 1,12,782 करोड़ हो चुका है। जबकि आप इसको कंपेयर करते हैं 22 से 82,904 करोड़ था, 21 से कंपेयर करते हैं 76,518 करोड़ एंड 20 से कंपेयर करते हैं 66,943 करोड़। यहाँ पे आप सीएजीआर देखते हैं ओवरऑल तो 19% का एवरेज सीएजीआर निकल के आता है। And last F I twenty two and F I twenty three को आपस में कंपेयर करते हैं तो यहाँ पे जो ग्रोथ रेट है एयूएम का वो 36% देखा गया। ओवरऑल आप इनका ग्रोथ देखते हैं, डिसबर्समेंट से इनका जो ग्रोथ है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 87% से बढ़ा है, AUM 36%, net income 28% से ग्रो करी है and PAT profit after tax 24% के सीएजीआर से बढ़ा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। अब यहाँ पे इनका असेट सेगमेंट जो इनका एयूएम है वो कौन से सेगमेंट में कितना डिवाइडेड है, जिसमें फर्स्ट आता है व्हीकल फाइनेंस 66,700 122 करोड़। ये मेजरली इनका जो डिपेंडेंस है वो व्हीकल फाइनेंस में ही है। और यहाँ पे ग्रोथ का आप अनुमान कैसे लगाएंगे, अगर ऑटो सेक्टर अच्छा कर रहा है, कमर्शियल व्हीकल की सेल्स अच्छी हो रही है, तो ये कंपनी भी अच्छा करेगी, क्योंकि इनका जो मेजरली रेवेन्यू है, जो इनका डिपेंडेंस है, वो सिर्फ व्हीकल फाइनेंस में है, ये आपको समझना है। पर यहाँ कुछ सालों से, 2-3 साल आप देखते हैं आफ्टर कोविड, इन्होंने अदर सेगमेंट जो कि मैंने बताया आपको, एसएमई लोन हो गया, small and medium enterprises, business loan, consumer and small enterprises loan, जिसके अंदर Bajaj finance है, उनके अंदर ये एंट्री ले चुके हैं। एंड जो अदर फिनटेक कंपनीज है, काफी टाइप की जो फिनटेक कंपनीज है, उनसे ही इन्होंने टाई अप भी किया है, जिस वजह से इनका जो रीच है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ये काफी ज्यादा बढ़ चुका है। यहाँ पे सेकंड है LAP, loan against property 20,473 crore, third home loan 8,018 crore. अब ये होम लोन में भी आ चुके हैं अच्छा खासा, ये ऑलरेडी आप देखते हैं होम लोन में जो इनका पहले का आप रेवेन्यू देखते हैं उसके कंपैरिजन में ऑलरेडी काफी अच्छा हो चुका है पहले के कंपैरिजन में। अदर की हम बात करते हैं 9,632 करोड़। अदर्स में जैसा कि मैंने आपको बताया एसएमई लोन, बिजनेस लोन, इस टाइप के लोन्स आ गए। अनअलोकेटेड 8,779 करोड़, ये सब लोन्स हो गए जो इनका एयूएम है यहाँ पे डिवाइडेड है, जिसमें आप रेवेन्यू भी बताता हूं मैं आपको, एफ आई ट्वेंटी थ्री में रेवेन्यू कौन से सेगमेंट में कितना आया है, जिसमें आप ओवरऑल रेवेन्यू देखते हैं एफ आई ट्वेंटी थ्री में thirteen thousand one hundred zero five crore का है। एफ आई ट्वेंटी टू में ये रेवेन्यू था ten thousand two hundred thirty one crore. जो इनका ग्रोथ देखा गया है वो करीब करीब देखा गया है ओवरऑल आप देखते हैं थर्टी परसेंट का, जिसमें आप व्हीकल फाइनेंस देखते हैं तो eight thousand seven hundred eighty six crore, LAP देखते हैं two thousand one hundred fifty two crore, and housing loan देखते हैं nine nine hundred seven crore, others देखते हैं नाइन हंड्रेड थर्टीन करोड़, अनअलोकेटेड लोन देखते हैं 346 करोड़, जिसको आप एफ आई टू से कंपेयर करते हैं तो एफ आई टू के ये डाटा है जिसमें हाईएस्ट इनका जो कंट्रीब्यूशन है वो व्हीकल फाइनेंस में ही है। इसके बाद जो ग्रोथ देखी गई है हाईएस्ट अच्छी खासी जो रन रेट से ग्रो कर रहा है वो इनका कर रहा है अदर सेगमेंट, जो करीब करीब आप देखेंगे एफ आई ट्वेंटी टू और एफ आई ट्वेंटी थ्री को आपस में कंपेयर करते हैं तो 415% का इसमें जंप देखा गया है रेवेन्यू ग्रोथ के अंदर। तो यहां आपको समझ में आ गया होगा जो इनका जो ये फिनटेक कंपनी से टाइप कर रहे हैं उसका बेनिफिट इनको काफी ज्यादा मिल रहा है। एंड यहाँ पे कॉस्ट ऑफ फंड, इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है कॉस्ट ऑफ फंड यानी cost of borrowing. Cost of borrowing का मतलब होता है जो कंपनी पैसा ले रही है, ठीक है, कस्टमर को देने के लिए, उस पर कितना इंटरेस्ट दे रही है, ये सब कुछ कॉस्ट ऑफ बोरोइंग बताता है। तो यहाँ कॉस्ट ऑफ फंड जो भी कंपनी पैसा ले रही है, बोरो कर रही है लोन देने के लिए, जो करीब करीब उस पर इंटरेस्ट पे कर रही है सिक्स परसेंट अप्रॉक्सीमेटली, जिसमें मेजरली जो कंपनी का सोर्स है वो है बैंक से, बैंक से लेती है कंपनी लोन। एंड इसके बाद डेट म्यूचुअल फंड हो गया एंड कमर्शियल पेपर हो गया, ये एक इनका मेजरली सोर्स ऑफ फंड है। एंड यहाँ पे आप कंपैरिजन भी करते हैं, जैसे अदर फाइनेंस कंपनी हो गई, जैसे मेनली मैंने आपको बताया इनका सेगमेंट कौन सा है, आ, इनका जो सेगमेंट है वो है व्हीकल फाइनेंस, जिसमें कमर्शियल, पैसेंजर, ये सब टाइप के इनके फाइनेंस ये प्रोवाइड करती है कंपनी। एंड यहाँ पे मेजरली ये भी जो व्हीकल फाइनेंस में ये प्रोवाइड करती है, कमर्शियल फाइनेंस ज़्यादा प्रोवाइड करती है। यहाँ पे आप देखते हैं श्रीराम ट्रांसपोर्ट, जो खुद एक व्हीकल फाइनेंस प्रोवाइड करने वाली कंपनी है, जिसमें इनका 97% जो है वो कमर्शियल पैसेंजर व्हीकल्स इन्हीं को ये लोन प्रोवाइड करती है। और सबसे ज़्यादा हाईएस्ट आप देखते हैं इनका जो रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन है वो आता है truck loan, tractor loan and जो भी फार्मिंग कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ होती है उनके ऊपर जो भी uh, मतलब इक्विपमेंट होते हैं उनके उनके ऊपर भी ये कंपनी लोन प्रोवाइड करती है। तो यहाँ बेसिकली जो कॉस्ट ऑफ फंड है या कॉस्ट ऑफ बोरोइंग है, आप इससे कंपेयर करते हैं Cholamandalam Finance लिमिटेड के सामने तो काफी ज्यादा है, यानी एट टू नाइन परसेंट के बीच में है, तो कॉस्ट ऑफ बोरोइंग उसकी काफी ज्यादा है। एंड Bajaj finance की बात करते हैं तो Bajaj finance जैसा कि मैंने आपको बताया वो काम करती है कहां पे, कंज्यूमर, ड्यूरेबल, लैब, एसएमई इस सेगमेंट में काम करती है Bajaj finance, जिनका आप कॉस्ट ऑफ बोरोइंग देखते हैं 6.5% के आसपास है अप्रॉक्सीमेटली। तो और आप इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं आवास हाउसिंग फाइनेंस। बेसिकली जो आवास फाइनेंस है वो होम लोन हो गया और लैप हो गया, लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी वहां डील करती है, जिसका कॉस्ट ऑफ बोरोइंग 6.5% के आसपास है। तो ये जितनी भी कंपनीज है एनबीएफसी, आप इनको बैंक से तो कंपेयर नहीं कर सकते चोलामंडलम को, इसको आपको कंपेयर करना पड़ेगा एनबीएफसी से। तो जितनी भी एनबीएफसी कंपनीज है जिसमें सबसे कम जो कॉस्ट ऑफ बोरोइंग है या कॉस्ट ऑफ फंड है वो Cholamandalam Finance का है 6% का। पर यहाँ Bajaj finance को हमेशा मार्केट वैल्यू ज्यादा करता है चोलामंडलम के कंपैरिजन में, और चोलामंडलम को क्यों नहीं करता इसका रीजन मैं आपको बताऊंगा। सेकंड जो वैल्यूएशन में महंगी कंपनी है वो चोलामंडलम है, first Bajaj finance, second Cholamandalam. इसके बाद ये श्रीराम ट्रांसपोर्ट हो गया, ये शेयर चलते ही नहीं है कभी, आप देखोगे तीन चार साल पहले भी आप देखोगे तो सेम रेट पे ही आपको ये नजर आएंगे, ये बहुत जल्दी ये शेयर चलते नहीं है। आवास फिर भी अच्छा ग्रोथ कर रहा है, पर आप ये देखिए जिस सेगमेंट में आवास फाइनेंस है, जिस सेगमेंट में Bajaj finance है, जिस सेगमेंट में श्रीराम ट्रांसपोर्ट है, इन सब सेगमेंट के अंदर Cholamandalam Finance भी है। पर मेजरली इनका जो मैंने आपको बताया जो डिपेंडेंस है वो आप देखेंगे व्हीकल फाइनेंस में ही है, पर बहुत तेजी से जैसे इन्होंने फिनटेक कंपनी के साथ टाई अप किया है उसके बाद इनके जो अदर लोन्स है वहां पे इनका जो एयूएम है वो लगातार बढ़ रहा है, जिस वजह से ओवरऑल इनका जो पोर्टफोलियो है वो डाइवर्सिफाइड हो जाता है, डिपेंडेंस नहीं रहता। मान लीजिए अगर ऑटो सेक्टर कहीं भी ढीलापन आता है ऑटो सेक्टर में मान लीजिए, तो यहाँ इनका ओवरऑल अगर मान लीजिए 50% से ऊपर ये जो अदर सेगमेंट है, लाइक मैंने आपको बताया एसएमई हो गया, बिजनेस लोन हो गया, ये इनके अंदर होम लोन हो गया, तो इनके अंदर अगर कंट्रीब्यूशन 50% से ज़्यादा हो जाता है और ऑटो लोन जो ये दे रहे हैं, ये व्हीकल लोन जो दे रहे हैं, इनका कंट्रीब्यूशन 50% या इससे कम हो जाता है, तो ऑटोमेटिकली ये शेयर जो है मार्केट जो है इसको री रेट करना स्टार्ट कर देगा, इसकी री रेटिंग चालू हो जाएगी। तो यहाँ आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, जिसमें लगातार व्हीकल फाइनेंस वाला सेगमेंट इनका कम हो रहा है, पहले लगभग ये 80-85% का हुआ करता है, उसके कंपैरिजन में ये काफी कम हो चुका है और पॉसिबिलिटीज है फ्यूचर में ये 2-3 साल के अंदर 50% या उससे बिलो हो जाना चाहिए। यहाँ पे आ, ये भी आपको समझना पड़ेगा, अगर जिस कंपनी का कॉस्ट ऑफ फंड या बोरोइंग की कॉस्ट जिसकी सबसे कम होगी उसका जो ओवरऑल देखते हैं नेट इंटरेस्ट मार्जिन वो ज़्यादा होता है, क्योंकि आप ये समझ सकते हैं बोरोइंग रेट कम होगी तो इनका जो लोन रेट होती है, जो फाइनेंस कंपनी होती है बैंक के कंपैरिजन में, इनका काफ़ी महंगा होता है और बीच में इनके एम्प्लॉय कॉस्ट सब कुछ काटने के बाद जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन होता है वो बैंक के कंपेरिजन में भी ज़्यादा होता है और जो अदर फाइनेंस कंपनी उसके कंपेरिजन में भी काफ़ी ज़्यादा है। तो ये काफ़ी पॉजिटिव पॉइंट है इसके लिए। थर्ड हम बात करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है return on equity. Return on equity F Y twenty three का ट्वेंटी पॉइंट सिक्स परसेंट है, फिर भी आप लगातार देखते हैं फाइव टेन ईयर्स का वो भी आपको एटीन नाइनटीन ट्वेंटी परसेंट के आसपास ही दिखाई देगा, यानी रिटर्न ऑन इक्विटी हमेशा इस फाइनेंस कंपनी का स्ट्रॉन्ग रहा है और ये एक अच्छी बात भी है। रिटर्न ऑन इक्विटी अगर एटीन ट्वेंटी परसेंट रहेगा तो ये आपको आसानी से आप ये मान के चल सकते हैं कि मोर देन फिफ्टीन परसेंट का सीएजीआर लॉन्ग टर्म में ये आसानी से बना के देगा अभी भी। एंड यहाँ पे आप इसका पीबीटी एंड पीबीटी आरओए देखते हैं तो एफ आई ट्वेंटी थ्री में ये फोर पॉइंट फोर परसेंट है अगेंस्ट थ्री पॉइंट एट परसेंट। ये जितना ज़्यादा होगा जितना ही होगा उतना अच्छा माना जाएगा। बेसिकली इन्होंने बता रखा है पीबीटी पीबीटी डैश आरओए, जबकि आप ऐसे भी चेक कर सकते हैं पीएटी, क्योंकि बेसिकली जो मोस्टली कंपनीज होती है वो पैट और आरओए को देखती है, पर यहाँ पे पीबीटी आरओए इनका 4.4 है, पर हम पैट आरओए निकालते हैं तो करीब करीब 2% अप्रॉक्सीमेटली निकल के आता है एफ आई ट्वेंटी थ्री के अंदर। तो ये भी अच्छा है ओवरऑल, क्योंकि इससे ये पता चलता है जो टोटल असेट है कंपनी की उस पर अच्छा खासा जो रिटर्न है वो जनरेट कर रही है। तो ये आप ये मान के चलिए 1.5% से ऊपर ही होना चाहिए, 1.5% से नीचे जा रहा है तो कंपनी के जो ओवरऑल हम देखते हैं जो परफॉर्मेंस है उसमें धीमापन दिखाई देगा। तो यहाँ मतलब जो असेट्स का यूटिलाइजेशन है वो अच्छा खासा है, ये भी आप समझ सकते हैं इसे। फिर इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है असेट क्वालिटी का, क्योंकि असेट क्वालिटी ही मेनली रोल है। क्योंकि मान लीजिए अगर फाइनेंस कंपनी ग्रोथ तो कर रही है, सेल्स रेवेन्यू अच्छा कमा रही है, प्रॉफिट अच्छा कमा रही है, पर जो पैसा लोन के रूप में दिया है वो वापस ही नहीं आए मान लीजिए, तो फिर कमाने का फायदा क्या हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे एसेट क्वालिटी वहाँ मैटर रखती है, जिसमें स्टेज थ्री लेवल देखना चाहिए। स्टेज थ्री लेवल ही आपको gross NPA net NPA clear बताती है, क्योंकि स्टेज थ्री लेवल कौन से लेवल होते हैं, अगर 90 दिन से कोई भी लोन जो डिफॉल्ट चल रहा है जिसका जो ईएमआई है वो आ नहीं रहा कंपनी के पास, तो वो स्टेज थ्री लेवल में चले जाते हैं, तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि वहाँ पे जो लोन्स होते हैं वो डूबने की संभावना ज़्यादा होती है, जिस वजह से जो ग्रॉस एनपीए होते हैं वो काफ़ी हाई भी होते हैं और यही कारण है। तो यहाँ पे स्टेज थ्री लेवल में आप देखते हैं जिसमें मार्च 23 का 3.01% का है, जिसमें अगेंस्ट है 3.51% का है, यानी इसमें भी एक अच्छा खासा इंप्रूवमेंट देखा गया है। एंड ग्रॉस एनपीए देखते हैं तो 4.63% का अगेंस्ट 5.37%, इसमें भी इंप्रूवमेंट देखा गया है। एंड नेट एनपीए देखते हैं 3.11% अगेंस्ट 3.76%। यहाँ देखिए आप नेट एनपीए देखते हैं काफी ज्यादा है, हर सौ रुपए कंपनी लोन के रूप में दे, देती है जिसमें तीन रुपए डूब जाता है, ऐसा ये नेट एनपीए बता रहा है। पर यहाँ पे ओवरऑल सबसे बड़ा फायदा क्या है, एक तो इनकी कॉस्ट ऑफ बोरोइंग कम है, दूसरा फायदा ये है कि इनके जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन है वो हाई है। तो यहाँ पे अदर फाइनेंस कंपनी को आप कंपेयर करते हैं अदर फाइनेंस कंपनी से, लाइक श्रीराम ट्रांसपोर्ट से ही आप कंपेयर कर लीजिए, क्योंकि वो व्हीकल फाइनेंस में है एंड उनका जो ग्रॉस एनपीए रहता है वो सेवन परसेंट के आसपास चल रहा है और अभी आप देखते हैं पास्ट में ये नाइन टेन परसेंट के आसपास भी चला गया था। एंड इसके अलावा जो नेट एनपीए है वो फोर टू फाइव परसेंट के बीच में है। तो यहाँ श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस की एक तो कॉस्ट ऑफ बोरोइंग ज़्यादा है, ग्रॉस एनपीए नेट एनपीए ज़्यादा है, उसके कंपेरिजन में Cholamandalam Finance बहुत ही बेटर परफॉर्म कर रही है। तो यहाँ पे जब इनका कॉस्ट ऑफ बोरोइंग कम है और नेट इंटरेस्ट मार्जिन हाई है, तो यहाँ पे तीन परसेंट के जो ये नेट एनपीए है अगर होते भी हैं तो इतना कुछ खास फर्क नहीं पड़ता शेयर को, और कंटिन्यूसली ये अच्छा खासा ग्रो भी कर रहा है शेयर, ऐसा नजर भी आ रहा है हमें। तो यहाँ पे ये समझ सकते हैं कि श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस का जो डिपेंडेंस है व्हीकल, जैसा कि मैंने आपको बताया नाइन्टी सेवन परसेंट है व्हीकल फाइनेंस में। तो अगर आपको कोई शेयर मान लीजिए कोई चूज करना है, अगर मेरे को चूज करना है तो मैं श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस इसलिए नहीं लूंगा क्योंकि इसका डिपेंडेंस सिर्फ व्हीकल फाइनेंस पे है मेजरली, एंड नाइन्टी सेवन परसेंट तो हो गया व्हीकल फाइनेंस में एंड थ्री परसेंट हो गया like business loans and working capital loans पे। तो यहाँ क्या होता है कि अगर कभी भी स्लो डाउन आता है ऑटो इंडस्ट्री में मान लीजिए, तो ऑटोमेटिकली क्या होगा कि ये इस कंपनी की ग्रोथ भी ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। तो जब तक इनका ये डाइवर्सिफाइड नहीं होता, ये ये जो इनका व्हीकल फाइनेंस वाला जो सेगमेंट है, अगर इसमें जो लोन का जो नाइन्टी सेवन परसेंट ये जो रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, अगर ये मान लीजिए जब तक ये सेवेंटी या सेवेंटी से बिलो नहीं होता, जब तक श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस में आपको ध्यान नहीं देना चाहिए। और ग्रॉस एनपीए नेट एनपीए भी काफ़ी हाई है एंड ओवरऑल आप देखते हैं तो शायद मेरे हिसाब से आप दूरी बना के रखोगे इस शेयर से तो ज़्यादा फायदेमंद रहेगा, क्योंकि Cholamandalam Finance का जो बिजनेस है वो डाइवर्सिफाइड हो रहा है कंटिन्यूसली और सेम ये Bajaj finance के ट्रैक पे चल रहे हैं, ऐसा नजर भी आ रहा है फिलहाल। एंड यहाँ पे इसके अलावा बात करते हैं shareholder pattern. Shareholder pattern promoter की होल्डिंग है fifty seven point fifty one point four seven percent, F I I करीब करीब ट्वेंटी परसेंट, डी I I करीब करीब ट्वेंटी वन परसेंट, पब्लिक के पास सिर्फ seven point four four percent holding है, यानी अच्छा खासा जो स्ट्रॉन्ग हैंड्स है उनके हाथ में ही होल्डिंग है। एंड वैल्यूएशन की बात करते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है वैल्यूएशन, जिसको आप अच्छे से समझिए। इसका आप प्राइस टू अर्निंग से भी देखते हैं तो प्राइस टू अर्निंग करीब करीब इसका फेयर चलता है ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन के अराउंड, ठीक है। एंड बुक वैल्यू की बात करते हैं तो बुक वैल्यू इसके चल रहा है एफ आई ट्वेंटी टू में one four three, one forty three rupees, F I twenty three में वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव, और जिसमें आप ग्रोथ देखते हैं ट्वेंटी टू को ट्वेंटी थ्री से कंपेयर करते हैं तो ट्वेंटी टू परसेंट से इनका बुक वैल्यू बढ़ा है। एंड यहाँ पे प्राइस टू बुक वैल्यू देखते हैं तो प्राइस टू बुक वैल्यू कैसे निकलेगा, जो भी कंपनी का शेयर प्राइस चल रहा है आप उसको डिवाइड कर दीजिए करंट बुक वैल्यू से। शेयर का प्राइस चल रहा है नाइन हंड्रेड नाइन्टी रुपीज, जिसको हम डिवाइड करते हैं करंट बुक वैल्यू वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव, तो प्राइस टू बुक कितना चल रहा है फाइव पॉइंट सिक्स फाइव एक्स, यानी जो ओरिजिनल प्राइस, ओरिजिनल जो बुक वैल्यू है उससे करीब करीब ये मान लीजिए पौने छह गुना, फाइव पॉइंट सिक्स फाइव टाइम्स ये महंगा चल रहा है शेयर, या उतने मल्टीपल पे चल रहा है। तो यानी इसका जो नॉर्मली ये ट्रेड करता है ये मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये एक्सपेंसिव बोलेंगे फाइव पॉइंट सिक्स फाइव टाइम्स, क्योंकि Bajaj finance का आप देखते हैं तो करीब करीब सेवन टाइम्स का चलता है, सेवन एट टाइम्स का, उसके आसपास ये आ रहा है, जबकि नॉर्मल टाइम्स में आप देखते हैं तो ये फाइव के नीचे रहता है, फोर टू फाइव के बीच में रहता है। तो ये बहुत तेजी से बढ़ा है, अभी फिलहाल फाइव पॉइंट सिक्स फाइव पे आ चुका है। तो ये एक्सपेंसिव है फिलहाल, पर यहाँ पे मार्केट इसको री रेटिंग कर रहा है। री रेटिंग इसलिए कर रहा है क्योंकि सिग्निफिकेंट इनमें ग्रॉस एनपीए में डिक्लाइन देखा गया है, नेट एनपीए भी अच्छा खासा जो इनका असेट क्वालिटी है इसमें अच्छा खासा इंप्रूवमेंट देखा जा रहा है। स्टेज थ्री लेवल पे भी आप देखते हैं तो यहाँ पे ओवरऑल आप देखते हैं बिजनेस डाइवर्सिफाइड हो रहा है, फिनटेक कंपनी के साथ ये टाइप कर रहे हैं लगातार, इनका जो डिजिटल ग्रोथ है वो काफी तेजी से हो रहा है। तो यही कारण है कि मार्केट इसको री रेट कर रहा है। अब यहाँ ऐप के थ्रू इनके पास ऑटोमेटिकली जो है लोन साइज ऑटोमेटिकली बढ़ रहा है। एयूएम आप देखते हैं थर्टी परसेंट से ग्रो कर रहे हैं, मोर देन थर्टी परसेंट। तो यही कारण है कि मार्केट इसको री रेटिंग करना स्टार्ट कर चुका है। और Bajaj finance के कंपैरिजन में आप देखते हैं मार्केट कैप इसका एटी थाउजेंड करोड़ के लगभग है एंड Bajaj finance का आप देखते हैं फोर फाइव लाख करोड़ के बीच में है। तो उसके कंपैरिजन में अभी भी इसके पास काफी अपॉर्चुनिटी है। और यहाँ काम करती है कहाँ पे, रूरल एरियाज में, जहाँ पे बैंक का डिपेंडेंस काफी कम है या बैंक है ही नहीं, तो ऐसे सेगमेंट में काम करती है। और बैंक आते भी हैं तो शायद उनका जो एक्सपेंस होगा वो काफी ज्यादा हो सकता है। बेसिकली ये कंपनी काम कर रही है tier four, tier five, tier six cities के अंदर। एंड यहाँ पे आप expected growth in best case scenario में ले सकते हैं, ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी फाइव परसेंट के बीच में रह सकता है आने वाले next three to five years में भी। एंड यहाँ पे जो एफ आई ट्वेंटी फोर में मान लीजिए हम ट्वेंटी परसेंट भी एक अज्यूम करते हैं तो एफ आई ट्वेंटी फोर में इसका बुक वैल्यू हो जाएगा टू हंड्रेड टेन रुपीज़ का। एंड अगर आप शेयर वैल्यू की बात करते हैं तो अभी काफ़ी ज़्यादा चल रहा है, एक्सपेंसिव चल रहा है, इतना तो मैं वैल्यू बुक वैल्यू नहीं दूंगा, प्राइस टू बुक वैल्यू इतना नहीं दूंगा। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, जो इसका बुक वैल्यू है टू हंड्रेड टेन रुपीज़ जो एफ आई ट्वेंटी फोर में एक्सपेक्टेड है, जिसको आप मल्टीप्लाई करेंगे फोर टू फाइव टाइम्स होता है। आप फाइव ले लीजिए या फोर ले लीजिए, फोर लेंगे तो काफ़ी कम रेट हो जाता है। अभी फिलहाल जिस हिसाब से ये री रेट हो रहा है उस हिसाब से आप फाइव ले सकते हैं, फिर फ्यूचर में कम होगा तो कम करेंगे, ज़्यादा होगा तो ज़्यादा करेंगे, पर फिलहाल आप फाइव भी लेके चलते हैं तो इसका जो एफ आई ट्वेंटी फोर का जो Target है एक्सपेक्टेड वो वन थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ का है। एंड एफ आई ट्वेंटी फाइव में ट्वेंटी परसेंट का ग्रोथ रेट, बुक वैल्यू अगर बुक वैल्यू इसकी हो जाती है ट्वेंटी परसेंट ग्रोथ रेट के साथ टू हंड्रेड फिफ्टी टू रुपीज़ की। शेयर वैल्यू की हम बात करते हैं तो टू हंड्रेड फिफ्टी टू को आप मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से, यानी प्राइस टू बुक वैल्यू इसका फाइव हम कंसीडर कर रहे हैं, तो इसका वैल्यू हो जाता है बारह सौ साठ रुपए। एंड बुक वैल्यू अगर आप एफ आई ट्वेंटी सिक्स में थ्री जीरो टू रुपीज़ मानते हैं ट्वेंटी परसेंट का ग्रोथ रेट लेकर, तो इसका जो रेट है एफ आई ट्वेंटी सिक्स के अंदर वो हो जाता है one five one two rupees. Three zero two का फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो वन फाइव वन टू रुपीज़ हो जाता है। अगर बुक वैल्यू मान लीजिए मार्केट इसको सिक्स टाइम्स का देता है, जैसे अभी करंटली सिक्स टाइम्स के आसपास ही आने वाला है, तो ऑटोमेटिकली ये आप मान के चलिए एफ आई ट्वेंटी सिक्स में इसका Target जो है वो एटीन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास निकल के आ जाता है। पर फिलहाल आप ऑन कंजर्वेटिव साइड इसके फेयर वैल्यू की हम बात करते हैं, फाइव टाइम्स से आप मल्टीप्लाई कर लीजिए करंट बुक वैल्यू को, वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव को आप फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो इसका करंट वैल्यू करीब करीब आप मान के चलिए आठ सौ पचास रुपए के आसपास हो जाएगा। एंड आप ये मान के चलिए मार्केट जो है वो दो तीन क्वार्टर की आगे की ग्रोथ से ही फेयर वैल्यू मानता है, तो दो तीन क्वार्टर में मान लीजिए अगर यहाँ बुक वैल्यू दस पंद्रह परसेंट से भी इंक्रीज होती है तो ऑटोमेटिकली ये जो बुक वैल्यू है करीब करीब ये मान के चलिए आप वन हंड्रेड नाइन्टी फाइव टू हंड्रेड के आसपास हो जाती है, जिसको आप फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो वन थाउजेंड रुपीज़ फिर भी शेयर की फेयर वैल्यू अभी निकल के आती है। अब यहाँ पे आप Cholamandalam finance and Bajaj finance दोनों को आपस में कंपेयर करते हैं तो यहाँ पे Bajaj finance का जो प्राइस टू बुक वैल्यू है सेवन टाइम्स पे चल रहा है, जबकि आप Cholamandalam Finance का प्राइस टू बुक वैल्यू देखते हैं तो फाइव पॉइंट सिक्स फाइव टाइम्स पे चल रहा है। तो इन दोनों में जो प्राइस टू बुक वैल्यू है उसमें डिफरेंस क्या है वो आप समझिए। सबसे पहली चीज़ यहाँ देखने को मिलती है प्रॉफिट ग्रोथ। Bajaj finance का प्रॉफिट ग्रोथ पिछले लास्ट टेन इयर्स का हम देखते हैं तो करीब थर्टी थर्टी फाइव परसेंट के बीच में आपको दिखाई देगा एंड जबकि चोलामंडलम का आप देखते हैं तो ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट के बीच में दिखाई देगा। तो यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ जो है वो Bajaj finance की ज़्यादा अच्छी है। सेकंड रीजन आपको ये देखना पड़ेगा जो नेट एनपीए ग्रॉस एनपीए है चोलामंडलम के कंपैरिजन में Bajaj finance के काफ़ी बेटर है। Bajaj finance का जो नेट एनपीए है बिलो वन परसेंट है, जीरो पॉइंट सेवन, जीरो पॉइंट सिक्स के आसपास रहता है, जबकि चोलामंडलम का हम देख रहे हैं नेट एनपीए अब जाके जो इन, जब इनका असेट क्वालिटी में इंप्रूवमेंट देखा गया है उसके बावजूद भी जो इसका नेट एनपीए वो थ्री परसेंट से ऊपर ही है। तो यहाँ पे मेजरली डिफरेंस यही नजर आता है। पर यहाँ चोलामंडलम को आप ये मान के चलिए अभी री रेटिंग मार्केट कर रहा है एंड Bajaj finance के आसपास वैल्यू कब लेके आएगा, जब लेके आएगा जब इनके भी नेट एनपीए बिलो वन परसेंट के आसपास होंगे एंड ग्रोथ रेट यहाँ से और बढ़-, बढ़ने की पॉसिबिलिटीज रखती है। तो सिंपल सी बात है, बाजार जो है, जो ओवरऑल जो मार्केट है इसको भी री रेट करना स्टार्ट कर देगा और Bajaj finance की वैल्यू देना स्टार्ट कर देगा। सो, आज का वीडियो यही पर होता है। टेलीग्राम चैनल भी आप ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एंड आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, आप वीडियो को लाइक करेंगे तो हमें दिल से खुशी भी होगी। एंड नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पे बनाए आप कॉमेंट डाल के बता सकते हैं, हम कोशिश करेंगे उस टॉपिक के ऊपर बात करने की। सो, मिलते हैं अगले वीडियो में, thank you.